Hello students, आज का हमारा topic है complexometric titration of zinc with EDTA, यानि की zinc का EDTA के सामने complexometric titration करेगे और sample में zinc का amount दे करेगे. Aim, to determine the amount of Zn2 plus in given solution of ZnSO47H2O by complexometric titration. ZnSO47H2O के तियेगे solution में Zn2 plus 2 का amount complexometric titration से तै करेगे. उसके लिए requirement से 0.01 molar EDTA solution, stock solution of Zn2 plus, buffer solution of 10 pH, and indicator idiochrome black tea. reaction equation, यहां titration के दोरान दो reaction होते हैं, जिसमें पहले reaction में conical flask में analyte Zn2 plus का 25 ml solution लेगे, जो colorless है, उसमें indicator idiochrome black tea add करेगे, जो blue color का है, जिसमें Zn2 plus metal और indicator के बीच reaction से जिसमें Zn1, यानि की metal indicator complex format होता है, जो wind red color का है, और उस wind red color के complex में, जब second reaction में, उसमें burret में से Titan EDTA का solution add करेगे, जो colorless है, उसमें EDTA indicator का replacement करता है, जिससे zinc EDTA complex का formation होता है, और indicator free form में मिलता है, यानि की color change wind red से blue होता है, free indicator का color blue है, इसलिए color change wind red to blue होता है, यानि की zinc EDTA complex is more stable than zinc indicator complex, and यहाँ zinc EDTA complex tree stability 10 pH पे ज्यादा है, इसलिए यहाँ 10 pH के buffer solution का use किया जाता है, preparation of standard 0.01 molar EDTA solution of 250 ml, 250 ml 0.01 molar EDTA का standard solution बनाने के लिए, यहाँ कितना weight करना है, वो हम calculate करेगे, अगर EDTA का molecular weight 372.25 gram जितना weight करेगे, पानी में dissolve करके 1000 ml solution बनाएगे, तो वो 1 molar होगा, 1000 ml 0.01 molar EDTA का solution बनाने के लिए, 372.25 gram EDTA को 100 से divide करेगे, यानि की 3.70 to 25 gram EDTA का weight करेगे, पड़ेगा, यहाँ हमें 250 ml 0.01 molar EDTA का solution बनाना है, यानि की यहाँ molar EDTA सेम है, लेकिन volume 4 हो गया है, यानि की volume 4 हो गया है, तो हम weight को 4 से divided करेगे, यानि की 3.722 to 25 divided by 4 करने से 0.9306 gram EDTA होगा, यानि की 0.931 gram EDTA का weight करेगे, उसको पानी में dissolve करेगे, और 250 ml के measuring class में distilled water एड़ करके 500 ml dilute करेगे, तब EDTA का 250 ml 0.01 molar EDTA का solution होगा, प्रोसीजर जिसके बारे में आगे हम discussion करेगे, अब्जर्वेशन, विरेट में 0.01 molar EDTA का solution एड़ करेगे, कॉनिकल फ्लास्क में 25 ml dilute ZN2 plus का solution लेगे, उसमें 25 ml distilled water एड़ करेगे, और 3 to 4 ml 10 pH वाले buffer solution एड़ करेगे, इंडिकेटर इरियोक्रम ब्लेक टीके 3 to 4 drops एड़ करेगे, और titration के दरान color change होगा wine red to blue, तो चलो हम titration करेगे, और titration करके यहाँ pilot reading और exact reading यानिके constant reading तहे करेगे, तो चलो हम जाते हैं lab में, करके प्रगो प्लूस तो झाल करेगे यहाँन बाते हैं झाल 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 से 25 ml Zn Plus 2 का सल्यूशन लेगे उसको कॉनिकल फ्लास में एड़ करेगे झाल झाल सल्यूशन देखेगे यहां कलर चेंड वाइन डिट्टू ब्ल्यू हो गया है और पाइलो ट्रीडिंग है 20 ml अब एक्जेक्ट ट्रीडिंग तै करने के लिए फिर से 25 ml जिंक सलफेट का स्टॉक सल्लूशन कॉनिकल फ्लास्क में लेगे उसमें 25 ml डिस्टिल वाटर एड करेगे 10 pH वाले बफर सॉल्यूशन के 3-4 ml एड करेगी और 3-4 ड्रोफ इंडिकेटर इरियो क्रॉम ब्लेक टीक के एड करेगे तब सॉल्यूशन वाइन डेड कलर का होगा बाद में EDTA के सामने टाइटरेशन करेगे 19 ml तक EDTA का सॉल्यूशन एड करने के बाद 0.1 ml, 0.1 ml EDTA का सॉल्यूशन एड करने से कलर चेंड तई करेगे तब 19.2 ml पे कलर चेंड वाइन डेड टू ब्लू मिलता है यानि कि यह कॉंस्टन्ट रिडिंग है और ऐसे तीन रिडिंग लेगे अब्जर्विशन टेबल टाइक्ट्रेशन के दोरान हमें पाइलोट रिडिंग मिलता है 20 ml इनिशल रिडिंग 0 ml था और फाइनल रिडिंग मिला है 20 ml यानि कि डिफरंस होगा 20-0 यानि कि 20 ml जबकि एक्जर्ट रिडिंग के दोरान यहां इनिशल रिडिंग 0 ml था जबकि 19 ml थक हमने विरेट में से EDTA एड किया था और बाद में 0.1.1 ml EDTA का solution एड करने से 19.2 ml पे color change मिलता है यानि कि final reading 19.2 ml है और डिफरंस होगा 19.2 ml और ऐसे दुसरे दो reading लेने से exact reading मिलता है 19.2 ml यानि कि constant reading है 19.2 ml थुस 19.2 ml is the volume of 0.01 molar EDTA required for the 25 ml of dilute Zn2 plus solution यानि कि 25 ml Zn2 plus के dilute solution के लिए 0.01 molar EDTA के 19.2 ml जरूर है यानि कि complex बनाने के लिए 19.2 ml 0.01 molar EDTA के requirement है calculation amount of Zn plus 2 in given solution दिये गए Zn plus 2 solution में Zn2 plus का amount तई करेगे equation के दोरान हमने देखा कि Zn2 plus के एक मोल के साथ EDTA के एक मोल रियक करते है यानि कि अगर 1000 ml 1 mol EDTA का solution यूज होता है तो solution में, sample में 65.3 gram zinc होगा यानि कि zinc के atomic weight जेतना zinc का amount present होगा अगर 1000 ml 0.01 molar EDTA का यूज होता है तो 0.6537 gram zinc होगा 1 ml 0.01 molar EDTA का solution यूज होता है तो zinc का amount होगा 0.0006537 gram यहां virate reading 19.2 ml है यानि कि 25 ml Zn2 plus के dilute solution के लिए 19.2 ml 0.01 molar EDTA का यूज होगा है यानि कि 25 ml dilute solution में zinc का amount होगा 0.0006537 into 19.2 gram यानि कि उसका multiplication होगा 0.0125 gram zinc यानि कि 25 ml dilute zinc के solution में zinc का amount होगा 0.0125 gram 250 ml dilute solution में zinc का amount होगा यानि कि 25 ml से 10 गुना होगा यानि कि 0.0125 into 10 gram यानि कि 25 ml dilute solution में zinc का amount होगा 0.125 gram यानि कि result होगा 1. require volume of 0.01 molar EDTA for 25 ml of dilute solution Zn2 plus solution is equal to 19.2 ml the amount of Zn2 plus in given solution is equal to 0.125 gram thank you for watching